क्यों वेलकम कायस क्या साम सब लोग मैंको पता कि ये वीडियो बहुत जोदा लेट है क्योंकि एड़न जेरो के दो एपिसोट रिलीज हो चुके है और मैंने एक भी कवर ने किया पर डोंट वेरी आज एक वीडियो आएगी कल एक वीडियो आएगी और दोने ही कवर कर जैसा कि हम लोग ने पिछले एपिसोट में देखा था प्रोफसर वाइस पर फॉर एलमेंट के दूसरे मेंबर पाय ने अटेक किया था एक लेजेंडरी स्नाइपर से और प्रोफसर वाइस बहुत दाखायल हो गय थी प्रोफसर वाइस को हील करने के लिए मैडिसन देने के लिए हैप्य और पिनो आते हैं लेकिन हैप्य और पिनो का सामना फॉर एलमेंट की तीसरी मेंबर सिल्फी से होती है सिल्फी के पास विंड की पावा थी सिल्फी ने विंड का डॉनेटो बनाकर हैप्य और पिनो को क्यात कर लिया था तो यह वाला एपिसोड सूरू होता है हैप्य और पिन विन डॉनेटों के अंदर फसे होते हैं रेबेका कहाते हैं कि हम लोग कहाँ पर है मुझे लगता है कि हम किसी चीज़ के अंदर घुज गए है हमें परपसर वाइस तक जल्दी ही पहुचना होगा और से मैडिसन्स देनी पड़ेगी वन उसके अलत और विज़त खराब हो जाएगी हैप्य ट्रांस्पों होने लगता है और गन में चेंज हो जाता है रेबेका गन्स को पकड़ लेती है और वही पर वुलेट्स फायर करने लगती है पर वो वुलेट्स वही पर टकराने लगती है रेवेका कहते की ठीक है तो मैं अपना Aethergear लीपर का इस्तमाल करूँगा और रेवेका अपना Aethergear एक्टिवेट करती है और डोण्येटों पर लाते ही लाते मारती है पर इससे भी कुछ में नहीं होता येपी कहते कि ऐसे तो हमारे क्या होगा? और सिलमी कहते कि जितना कौशिच करना है कर लो पर तुम लोग इस डौनियटो mice को बिलकूल भी तोड नहीं सकते सब्सक्वेम कहते कि हरमीट क्या तुम मुझे सुन सकती हो? जाओगे रेबेका सीखी से कनेक्शन जोड़ने में बिल्कुल कामयाब हो जाती है रेबेका कहती कि हम दोनों बहुत बड़ी मुसिबत में हुपच चुके है रफसर वाइस की मेडिसन बाहर रखी हुई है सीखी उन दोनों से बात केन की कोशिच करता है पर कनेक्शन कट हो ज में सब कुछ बता दिया था और शिस्टर कहती कि फॉर एलिमेंट मुझे फॉर एलिमेंट में बिल्कुल भी दिल्चल पी नहीं सबसे जरूरी बात रेगन जो हमारी शिप का आखिर पीचा क्यों कर रहा है और मारे कहती कि मेरे कहल से एडेंजर शिप बहुत धमेंगी है इ उसे कोई ना कोई खास वायदा होने वाला है मारे कहते कि मुझे इसके बारे में बिल्कुल भी नहीं पता लेकिन मास्टर नोवन से बात करने के बात रेगन जो ने एडेंजर शिप को टार्गेट बनाने का फैसला किया वैसा कैसा आपको यादि होगा मास्टर नोवन होगे वा एडिसर तो यहां पर है पर हैप्य और पिनो कहां पर होंगे वो दोनों तो बिल्कुल भी जौब नहीं दिरे हुमरा तुम प्रोफासर वाइड हां जो आप्पने बहुत x丁फिस सथाफ़ाया gluten और मैं नोको कोई बढück जर्द रहरा होगे इयुनों कहते की यह crystal gear कहीं पर भी जाने नहीं दूंगी और सिकी सिल्फी पर एक जोरदार अटेक कर देता है फिर इसे सिल्फी कुछ भी नहीं होता सिकी कहते कि यहां की चीजों को मैं समाल लूँगा हुमुरा तुम्हें प्रोफेसर वाइस के पाया जाना है हुमुरा मैडिसन को लेकर वहां से ज सुपाय है जल्दी से बताओ और सिल्फी उसे टेक को डॉज करती है सिल्फी कहते कि मेरे भाय ने जो बता है वो बिल्कुल सही है क्लेस्ट के बाद तुम कहीं पर भी नई दिखे और यहां पर जिन भी आ जाता है वैसे कैसा आपको जिन यादी होगा जिन के पास भी के अंदर ती यह कोई जिल नहीं लगती तब ही यहां से ड्रेगन जो के आवाज आती है और ड्रेगन जो कहते कि ओ तुम यहां पर उट गई ड्रेगन जो बाट टब के अंदर नहा रहा था ड्रेगन जो कहते कि चलो यहां पर थोड़ी देर बात करते है और अपने कपड़ थीरे थीरे अपने हाथ को happy की तरफ बढ़ा रही थी और dragon जो कहते कि उस gun की तरफ हाथ मत बढ़ाओ वो तो एक चलती परती gun है वैसे वो सोते समय काफे ज़्यदा अच्छा लगता है मुझे गलत फैमी को दूर करना है मुझे तुम्हें मानने का कोई इरादा नहीं है और वैसे भी मैं तुम्हें चोट नहीं पहुंचाने वाला Master No1 ने तुम्हारे बारे में बताए है तुम भी क्यूबर हो है ना और Rebecca गहते कि क्या Master No1 ने हमें बेच दिया ड्रेगन जो कहते कि वैसे भी तुम्हें ऐसे लोगों पर भरोसा नहीं करना चाहिए Rebecca कहते कि तुम एड़न जेरोशिप को क्यों निसाना बना रहे हो और ड्रेगन जो कहते कि एड़न जेरोशिप में कुछ ऐसा है जो बहुत उदा कीमती है तुम्हारी लिए आपर मैंने कपड़े रखे कपड़े पहनने के बाद कमर से बाहा निकलना और ड्रेगन जो के जाने के बाद Rebecca कहते कि मुझे करना के चाहिए प्रफसर वाइस को मेडिसन के जरौ थे फिर सिंट चेंज होता है सिल्फी कहते कि तुम मुझे मेरी कोट नेम से बुलाया करो तुम दुबार से मेरा रियल नाम मत लेना लेकिन जिन दुबार से कहते कि क्लेन उस वरत का पीचा करो और सिल्फी कहते कि आपने दुबार से रियल नाम लिया ये चारो पावर 4 element के members के पास है और उन मेंसे एक clean है जिसके पास wind के पावर है और बेनों कहते है कि या हो तुम्हारी one है तुमने उसे कहा था और जिन कहते है कि इससे तुम दुनों का कोई भी लिना दिना नहीं और साथी जिन अपनी wind के पावर से अटेक कर देता है और सिकी भी अटेक कर देता है जिन उस अटेक को डॉज करता है और कहते है कि तुम्हारे ether gear बिलकुल भी नहीं बदला हम जब पहली बार मिले थे उससे मैं बहुत ज़दार different हो चुगा हूँ मेरी पावर बहुत ज़दा यह मेरा plant है और dragon जो कहते है जिन ता करने की जरूफ नहीं इससे मैं तुमसे नई चिनने वाला dragon जो एक जगह पर जाता है और एक पिंजरे को एक्टिवेट करता है पिंजरे कंदर लाबलिया बनती रेबेकश पूरी हेरान हो जाती है और कहते कि यहां पर लाबलिया क्या क समझ लो रेंगेंगेंज को चाहिए थूम्हारे साथ काम करना पसंद करऊंगी और उम्पर केहना से था मितलब होगी मनें बता है तो रिमजे यहीं पर जका मारकर जेल नहीं गिरा देता है डेगन जो के पास चीजों को बदनने की power थी मतलब transformation power थी डेगन जो कहते कि ठीक है तुम यही पर है ना डेगन जो कहते कि मेरे पास बहुत सारी काम है तुम यही पर उखना उसके बाद मैं तुम्हें दिखूंगा और पहली बाद तुम कुछ भी कर सकती हो बुलाद मार सकती हो अपनी power का यूज कर सकती हो पर काच बिल्कुल भी नहीं तूटने वाली और तुम उस लड़की को सजा भी दे सकती हो और उसे मार ना मत और यह कहने के साथ ही डेगन जो वहां से चले जाता है उसके जाने के बाद रगेका कहती की लाबिलिया मैं तुम में बचा लूँगी रगेका लाबिलिया की हत्कड़ और नीचसी कर जिस चींठाक क्रियेचर निकलता है और कहते हैं की तुम हत्कड़ को खोल नहीं सकती और नहीं उस लड़की को मार सकती हो मुझे तुम पर नज़र रखने के लिए का आ गया है ताकि तुम यहां से भाग ना सको और अपने असली फॉर्म में आ जाता है और कहते कि मैं फॉर एलिमेंट का फॉर्थ मेंबर हूँ मेरे नाम दैची है क्या तुम्हें चोकलेट खाना पसंदे नामेजिक है न और अब एबगए कर पहली बात तुमने लावेलेगते के सथ का किया तुम्हें दैची कहते कि मैं यह तो पहला से श्धूर रहे और थमकाया है तुम्हें अबbij असली टोर्चर दिखाता हूँ और Rebecca चिल्ला कर गहते कि प्लीज वहाँ पर रुख जाओ और दायची कहते कि मैं रुख नहीं सकता साहट दिव तक मैंने किसी को भी टॉर्चर नहीं किया है टॉर्चर तोप मैं करकी रहूंगा मैं खुद को कंट्रोल नहीं कर सकता हैपी ट्रांस्पों होकर गन में चेंज हो जाता है और Rebecca कंस को पकड़ लिती है और फायरिंग करने वाली थी लेकिन तब दायची अपना एथर गेर एक्टिवेट करता है और Rebecca के हाथों से जाड़या निकल लगती है Rebecca आपने आपी दिवार पर बन जाती है दायची कहते कि मुझे ओर्डर मिला है नमबर 29 को टॉर्चर ना करने के लिए पर मैं तुम्हें टॉर्चर करने वाला हूँ और यहीं से सिंज होता है जिन के एथर गेर की पावर बहुत जादा थी और सिकी भी हवा की वज़े से पीछे जाने लगता है और पिनों से कहाते कि तुम कुछ न कुछ पकड़ लो नहीं तो हम ओड जाएंगे जिन नीचे से बहुत सारे पत्थरों को निकलता है और गहतिक मैं तुम्हें ओवर ड्राइक की पावर दिखाता हूँ लेकिन सिकी उन सारे पत्थरों को एक पत्थर बना दिता है और उल्टा जिन पर अटेक कर दिता है लेकिन जिन उस अटेक को डॉज करता है और उनने लगता है फिर जिन और सिकी के बीच में खतरनाग फाइट होने लगती क्लिन केहते कि मैंने तो तुम्हें बड़ी आसानी से ठूड लिया हुमरा अपना एथर गयर सुल ब्लेड को एक्टिवेट कर देती है और फाइट के लिए बिल्कुल तयार हो जाती है हुमरा के स्वाट जैसे ही हवा को टच करती है हुमरा के स्वाट धेरे धेरे डिस्पॉन हो जाती है असलुम एक क्लिण की पावथी खलें नहीं के लिए वीडियो को लाइक नलेक कर दो और इसका अगला एपिसोड अगली दिन आ जाएगा इसलहें दामत करें च्लत